और तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं, प्रधानमंत्री Narendra Modi Rome पहुंच गए हैं। वहां के एयरपोर्ट की तस्वीरें आपको हम दिखा रहे हैं। भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi Rome पहुंचे हैं। कई कार्यक्रम यहां पर हैं उनका और उनके स्वागत की देखिए भव्य तैयारियां यहां पर की गई हैं। पांच दिवसीय उनका इटली और ब्रिटेन का दौरा है, जिसमें कि प्रधानमंत्री Narendra Modi Rome पहुंच चुके हैं। G twenty summit में भाग लेने के लिए प्रधानमंत्री का ये विशेष दौरा है। इटली के प्रधानमंत्री मारियो द्रागी के आमंत्रण पर उनतीस से इकतीस अक्टूबर तक रोम और वेटिकन सिटी की यात्रा पर रहेंगे प्रधानमंत्री मोदी। आपको बता दें कि सोलहवें जी ट्वेंटी सम्मेलन में भाग लेने के लिए प्रधानमंत्री यहां पर पहुंचे हुए हैं। उनतीस से इकतीस अक्टूबर तक रोम और वेटिकन सिटी की यात्रा पर वो रहेंगे। गीता मोहन हमारे संवाददाता हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुकी है। गीता, ये यात्रा खास करके जी ट्वेंटी सम्मेलन यहां पर है तो काफी अहम मुद्दे होंगे जिसको लेकर यहां पर प्रधानमंत्री भारत का पक्ष जो है वो सामने रखेंगे। ये दौरा काफी अहम।
बहुत ही अहम दौरा है क्योंकि ये बस जी ट्वेंटी नहीं है। जी ट्वेंटी में हालांकि श्वेता बहुत ही इम्पोर्टेंट मुद्दों पर बातचीत होने वाली है, चाहे वो कोविड नाइन्टीन को लेकर हो, जहां पर भारत का बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है वर्ल्ड ओवर, या फिर अफगानिस्तान की स्थिति की बात करें। लेकिन इसके अलावा बहुत सारे बायलैटरल मीटिंग्स भी है। Italy, Germany, U S, U K, Boris Johnson से मुलाकात होने वाली है, नेपाल के प्रधानमंत्री से भी मुलाकात होगी। पहली मुलाकात बहुत अरसों के बाद नेपाल से होने वाली है। रिश्तों में थोड़ा सुधार नजर आ रहा है, इसलिए हम देख रहे हैं कि काफी सारे बायलैटरल मीटिंग्स लाइंड अप हैं। लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है प्रधानमंत्री का जो कॉल ऑन होने वाला है पोप फ्रांसिस के साथ, वो एक मैसेजिंग है ऑफ सेक्युलरिज्म और कैसे भारत के भारत अपने सारे समुदाय के लोगों को और रिलीजियस कम्युनिटीज को रिस्पेक्ट करता है। तो पोप फ्रांसिस को कॉल ऑन करेंगे प्रधानमंत्री Narendra Modi और बहुत सारे बायलैटरल मीटिंग्स होंगे, समिट में एड्रेस करने वाले हैं और जिसके बाद वो जाएंगे Glasgow, यूनाइटेड किंगडम, जहां पर वो COP twenty six climate summit को भी अटेंड करेंगे।
बिल्कुल, इन तमाम समिट्स के अलावा प्रधानमंत्री ने जाने से पहले जो ट्वीट किया था उसमें भी अहम बात कही थी कि रोम में वो कोरोना महामारी के जो दुष्प्रभाव रहे हैं उससे जो वैश्विक अर्थव्यवस्था और स्वास्थ्य है उसको भी पटरी पर लाना जो है उसकी चर्चा काफी अहम होगा। गीता, गीता, अगर आप मेरी आवाज सुन पा रही हैं तो प्रधानमंत्री जब रवाना हो रहे थे अपनी इस यात्रा के लिए तो उसके पहले उन्होंने जो ट्वीट किया था उसमें भी इस बात का जिक्र था कि कोरोना महामारी से जो दुष्प्रभाव हुए हैं वैश्विक अर्थव्यवस्था और स्वास्थ्य, उसको भी लेकर किस तरह से पटरी पर उसे लाया जाए, इसको लेकर भी इन बैठकों में अहम बातचीत होगी। तो आपको हम बता दें कि प्रधानमंत्री का ये दौरा कई मायनों में काफी अहम है। सबसे पहले प्रधानमंत्री इटली पहुंचे हैं और यहां से उसके बाद उनका ब्रिटेन जाने का कार्यक्रम है। आपको हम बता दें कि प्रधानमंत्री जो है रोम और वेटिकन सिटी में यहां पर रहेंगे और सोलहवें जी ट्वेंटी के समिट में वो हिस्सा लेंगे, भाग लेंगे। प्रधानमंत्री मोदी ने रवाना होने से पहले ही एक ट्वीट करते हुए भी इस बात का जिक्र किया था और कहा था कि रोम में वो कोरोना महामारी के दुष्प्रभावों से वैश्विक अर्थव्यवस्था और स्वास्थ्य को पटरी पर लाने की चर्चा करेंगे। आपको बता दें इसके साथ ही जी ट्वेंटी के नेताओं से उनकी मुलाकात होगी। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के निमंत्रण पर Glasgow वो जाएंगे। गीता हमारे संवाददाता हमारे साथ दोबारा जुड़ गई हैं। गीता, अभी रोम पहुंचे हैं प्रधानमंत्री, उसके बाद जैसा कि आप बता भी रही थी कि बोरिस जॉनसन से भी उनका मिलने का कार्यक्रम है। आ, कैसे कैसे इनका कार्यक्रम रहने वाला है? रोम में पहले किस तरह का कार्यक्रम रहेगा और उसके बाद वो ब्रिटेन जाएंगे, जरा हमें उनके कार्यक्रम के डिटेल के बारे में बताएं।
जी बिल्कुल, आ, कहीं ना कहीं श्वेता, आप जानते हैं कि जब भी प्रधानमंत्री बाहर जाते हैं तो इंडियन डायस्पोरा के साथ जरूर कोई ना कोई इवेंट होता है जहां पे भारतीय समुदाय के लोग जुटते हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi को या फिर स्वागत करने के लिए या फिर उनसे मिलने के लिए। अभी प्रधानमंत्री Narendra Modi रोम पहुंचे हैं। साढ़े बारह के करीब भारत इंडिया टाइम साढ़े बारह के करीब वो गांधी स्टैचू जाएंगे, जहां पर वो आ, आ, अपनी अपनी श्रद्धांजलि, अपना रिस्पेक्ट पे करेंगे। और जिसके बाद बारह बजे वहां का टाइम, साढ़े तीन बजे भारत में, जिसके बाद इटालियन प्रधानमंत्री के साथ उनकी बायलैटरल मीटिंग होने वाली है। ये आज आ, का उनका एजेंडा में आ, ये इम्पोर्टेंट विजिट्स हैं और इम्पोर्टेंट मीटिंग्स हैं। इसके अलावा पोप फ्रांसिस से मुलाकात करेंगे, लेकिन ये नहीं हमें कंफर्म किया गया है कि आज होने वाला है या कल। पहले बताया जा रहा था कि आज ही मिलने वाले हैं, अब बोल रहे हैं कि कल हो सकता है पोप फ्रांसिस के साथ मुलाकात। बहुत ही इम्पोर्टेंट इसलिए भी है श्वेता, क्योंकि अगर आप देखें काफी समय बाद इन पर्सन जी ट्वेंटी मुलाकात हो रही है। कोविड नाइनटीन के चलते पिछले जी ट्वेंटी समिट वर्चुअल हुए थे। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जरूर शिरकत की थी, लेकिन वर्चुअली की थी। तो जी ट्वेंटी लीडर्स जो कि करीब अस्सी परसेंट ऑफ जी डी पी पूरे दुनिया का बनाता है, वो बहुत ही इम्पोर्टेंट ग्रुपिंग है जिसमें सारे लीडर्स होंगे। लेकिन श्वेता, बहुत इंटरेस्टिंग है कि शी जिनपिंग जो चीन के राष्ट्रपति है, वो जी ट्वेंटी में भी नहीं आने वाले। पिछले छह सौ से ज्यादा दिनों में शी जिनपिंग कभी अपने देश से बाहर नहीं गए हैं। कहा जाता है कि क्योंकि शायद अंदर ही बहुत सारा रेजिस्टेंस हो रहा है उनके उनको लेकर, इसीलिए। आ, लेकिन आ, जयशंकर और वांग यी यानी कि चीन के विदेश मंत्री और भारत के विदेश मंत्री के बीच शायद मुलाकात हो सकती है। देखना होगा कि क्या चीन और भारत के रिश्तों में सुधार आएगा या नहीं। लेकिन जैसे मैं कह रही थी, प्रधानमंत्री Narendra Modi के एजेंडा में बहुत ही इंपॉर्टेंट बायलैटरल मीटिंग्स हैं। जर्मनी के चांसलर से मिलेंगे, आउटगोइंग चांसलर है, ये उनका उनके आखिरी दिन है। इसके बाद नए नया गवर्नमेंट और नए लीडरशिप आने वाले हैं जर्मनी में, लेकिन जर्मनी भारत का बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर है। यूनाइटेड किंगडम, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन, जैसा आप बिल्कुल सही कह रही थी, उनके साथ मुलाकात होगी या G twenty summit के साइडलाइंस पर। लेकिन बोरिस जॉनसन ने उन्हें यूनाइटेड किंगडम भी बुलाया है, ब्रिटेन भी बुलाया है Glasgow में COP twenty six attend करने के लिए। कहा जा रहा है कि वो ये भी कह रहे हैं कि नवंबर एक से जो लीडरशिप समिट शुरू होने वाला है, Narendra Modi जी को रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि एक नवंबर तक रुके वो UK में, जबकि Narendra Modi थर्टी फर्स्ट को ही निकल जाएंगे भारत के लिए।
जी
इसके अलावा काफी सारे इंपॉर्टेंट बायलैटरल्स हैं नेपाल को लेकर भी। लेकिन अगर जी ट्वेंटी की ही बात करें तो अफगानिस्तान की स्थिति, कोविड नाइनटीन, इकोनॉमिक रिकवरी, ये बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं जिस पर जी ट्वेंटी जो दुनिया के सबसे बड़े बीस देश हैं वो मिलकर बातचीत करने वाले हैं।
बिल्कुल। इसके अलावा गीता, C O P twenty six जो शिखर सम्मेलन होने वाला है जिसमें प्रधानमंत्री भी शिरकत करने वाले हैं, उसके बारे में जरा जानकारी दें।
जी, COP twenty six जो क्लाइमेट समिट है, भारत सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट प्लेयर रह चुका है क्लाइमेट चेंज की लड़ाई में, चाहे वो इंटरनेशनल सोलर अलायंस हो जहां पर प्रधानमंत्री ने पिछले पेरिस एग्रीमेंट के दौरान उस उसका उद्घाटन किया था, उसको इनॉग्रेट किया था। और अब कई सारे देश हैं जो सोलर अलायंस में जुड़ चुके हैं, जो जानते हैं कि सूर्य से जो सोलर एनर्जी मिलता है वो कितना महत्वपूर्ण है और कितना जरूरी है कि देश अपनी जो एनर्जी रिक्वायरमेंट्स है वो सोलर के थ्रू पूरी करे। तो भारत इसी बात को आगे रखने वाला है और भारत के लिए एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट मैसेज जो प्रधानमंत्री लेके जा रहे हैं Glasgow में वो होगा कि अगर डेवलपिंग नेशंस को डेवलप्ड नेशंस के साथ चलना है।
जी।